Good morning to all of you. आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम हमारा एक नया अध्याय शुरू करने जा रहे हैं, जिसका नाम है संघवाद। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि संघवाद किसे कहते हैं। संघ जो शब्द है उसका अर्थ होता है समझौता। क्या अर्थ होता है? समझौता। अर्थात जहां पर दो या दो से अधिक स्तरों पर सत्ता का विभाजन हो, यानी कि वो सरकार या वो राजनीतिक सत्ता की सरकार जहां पर दो या दो से अधिक क्या हो, स्तर हो, और जो अपनी अपनी सत्ता का इस्तेमाल करने के लिए क्या हो, स्वतंत्र हो, ऐसी विचारधारा को राजनीति में क्या बोला जाता है, संघवाद बोला जाता है। तो इस पाठ के अंतर्गत हम संघवाद के बारे में जानेंगे कि इसकी जरूरत हमें क्यों महसूस हुई और संघवाद जो है कैसे काम करता है। इसके एंगेस्ट में एक और बता देता हूं, एक शासन व्यवस्था होती है एकात्मक। एक शासन व्यवस्था कौन सी होती है? एकात्मक। इसमें शासन का स्तर क्या होता है? शासन का जो स्तर होता है वो एक होता है। क्या होता है? एक होता है। और सारी जो इकाइयां होती है, जो सारी नीचे की जो इकाइयां होती हैं, वो इसी के अधीन क्या करती है, काम करती है। उसको हम क्या बोलते हैं? एकात्मक। तो दो प्रकार की सरकारें काम कर रही होती हैं इस विश्व के अंदर, एकात्मक सरकार और संघात्मक सरकार। तो इस पाठ के अंतर्गत हम संघात्मक सरकार के बारे में पढ़ेंगे। अभी हमने पिछले पाठ के अंदर शासन के विभिन्न सत्रों के बीच सत्ता का जो है आवंटन हमने पढ़ा था, जिसमें हमने कार्यपालिका के बारे में जाना था, उसके अलावा विधानपालिका के बारे में जाना था, और तीसरी हमारे पास जो बात आई थी वो आई थी न्यायपालिका। यानी कि जो फर्स्ट हमारा जो चैप्टर था उसके अंतर्गत हमने सरकार के अंगों के बारे में जाना था, सत्ता की जो साझेदारी है उसको किस प्रकार तीन जो है महत्वपूर्ण संस्थाओं के अधीन किया जाता है, कार्यपालिका, विधानपालिका और न्यायपालिका। और इसी के कारण जो है संघवाद अस्तित्व में आता है। इसके साथ साथ जो है संघवाद को मजबूत करने के लिए तीनों संस्थाएं क्या करती है, काम करती है। तो लोकतांत्रिक जो व्यवस्था होती है उसके अंदर अलग-अलग इलाकों का साथ में रहना और चलना तभी संभव हो पाता है जब उन लोगों को भी जो है स्वतंत्रता का अधिकार मिलेगा, स्वायत्तता का अधिकार मिलेगा। तो भारत का जो संघवाद है उसके सिद्धांत और व्यवहार को समझने की हमने इस पाठ के अंदर कोशिश की है। जो संघीय ढांचा है उससे संबंधित जो संवैधानिक प्रावधान है उसका ऊपर चर्चा करने के बाद इसके अध्याय के अंदर संघवाद को मजबूत करने वाली जो नीतियां हैं और राजनीति का विश्लेषण हम करेंगे। और अध्याय के आखिर के अंदर हम संघवाद के एक नए स्तर यानी कि स्थानीय स्वशासन, क्योंकि जो संघवाद होता है उसके तीन स्तर होते हैं, एक केंद्र स्तर जिसको केंद्रीय सरकार बोला जाता है, दूसरा राज्य स्तर जिसको राज्य सरकार बोला जाता है, और तीसरा स्थानीय स्तर जिसको स्थानीय सरकार बोला जाता है। तो केंद्र सरकार के अधीन तो हमारा पूरा देश होता है, एक इकाई के अधीन अध्ययन होता है। राज्य सरकारों के अंतर्गत हम क्या करते हैं, सारे देश को जो है विभिन्न सत्रों पर राज्यों में बांट देते हैं। वहाँ की जो सरकारें होती है वो राज्य सरकार कहलाती है, और राज्य सरकार को आगे जो है विभिन्न गांवों के अंदर और विभिन्न शहरों के अंदर नगर पालिका, नगर निगम और ग्राम पंचायतों के अंदर बांट दिया जाता है, और वहां पर उनको भी जो है सत्ता में भागीदारी का अवसर दिया जाता है, उसको क्या बोला जाता है, स्थानीय स्तर। तो तीन महत्वपूर्ण स्तर हैं हमारे पास, हमारी जो संघवाद की जो व्यवस्था भारत के अंदर चलती है। तो सबसे पहले बात आ जाती है कि संघवाद है क्या। तो अभी मैंने आपको बता दिया था कि संघवाद के अंदर सत्ता का क्या होता है, दो या दो से अधिक सत्रों के अंदर विभाजन किया जाता है, और सभी जो है सतर जो होते हैं मिलकर के अपने शासन को क्या करते हैं, चलाते हैं, और एक दूसरे से क्या होते हैं, स्वायत्त होते हैं। तो पिछले अध्याय के अंदर हमने दो मॉडल पढ़े थे। एक तो मॉडल था हमारे पास बेल्जियम का, किसका मॉडल था, बेल्जियम का, और दूसरा हमारे पास क्या था, श्रीलंका का मॉडल। पिछला जो हमारा पार्ट था उसके अंतर्गत हमने शासन की जो व्यवस्थाएं थी उसके अंदर जो सत्ता की जो साझेदारी थी उसके तहत बेल्जियम और श्रीलंका के बारे में पढ़ा था। और उसके बाद हमने बेल्जियम के अंदर जो बदलाव किए गए थे उसके अंदर केंद्रीय सरकार की जो शक्ति है उसको क्या किया गया था, कम किया गया था, और ज़्यादा अधिकार जो है प्रांतीय सरकारों को दिए गए थे। और हमने पढ़ा था कि उन्नीस सौ तिरानवे से 1970 से उन्नीस सौ तिरानवे के बीच चार बार जो है उनके संविधान के अंदर संशोधन किए गए थे, और उन्नीस सौ तिरानवे के अंदर जो है खास बदलाव किए गए, और उसके तहत जो है प्रांतीय जो सरकार थी उनको बहुत ज़्यादा अधिकार दिए गए थे। और इन अधिकारों के लिए प्रांतीय सरकार किसके ऊपर निर्भर नहीं रह रही थी, केंद्र सरकार के ऊपर निर्भर नहीं थी। तो इस प्रकार जो बेल्जियम ने एकात्मक शासन की जगह किस शासन व्यवस्था को अपनाया था, संघीय शासन प्रणाली को। उसके बाद में दूसरा जो एग्जाम्पल हमारे पास आया था वो किसका आया था, श्रीलंका का आया था। तो श्रीलंका के अंदर जो है एकात्मक शासन व्यवस्था थी, और वहां पर सबसे ज्यादा जो बहुल लोग थे वो कौन सी, कौन से थे, तमिल भाषी लोग, जो क्या थे, अल्पसंख्यक थे। इनको जो है वहां की जो सिंहली भाषा बोलने वाले जो लोग थे, बहुसंख्यक थे, उन्होंने जो क्या किया था, इनके अधिकारों का शोषण करना शुरू किया था। तो इस कारण जो है केंद्रीय सरकार जो थी श्रीलंका की, उसके पास ज्यादा अधिकार थे। तो तमिल जो लोग थे वो ये चाहते थे कि जो सरकार ने सारे अधिकार सिंहलियों को दिए हुए हैं या अपने पास रखे हुए हैं, उसे जो है संघ व्यवस्था कायम करनी चाहिए और तमिलों को भी क्या देने चाहिए, अधिकार देने चाहिए। तो संघीय जो शासन व्यवस्था होती है उसके अंदर जो सर्वोच्च सत्ता होती है वो केंद्र के अधीन होती है। उसके बाद में बाकी की जो सत्ता के जो महत्वपूर्ण इकाइयां होती है उनके अंदर बांट दिया जाता है। तो आमतौर पर हमारे पास संघीय व्यवस्था में दो स्तर होते हैं। एक सरकार तो कौन सी होती है, केंद्र सरकार, कौन सी सरकार होती है? केंद्र सरकार। ये तो किसके ऊपर शासन करती है? पूरे देश पर। और दूसरी कौन सी होती है? राज्य सरकार। ये किसके ऊपर होती है? अपने अपने राज्यों पर। जितने भी राज्यों के अंदर देश को बांटा जाता है, उन उन राज्यों की जो सरकारें होती है वो अपने अपने जो है राज्य के ऊपर जो है प्रशासन चलाने के लिए पूर्ण रूप से क्या होती है? स्वतंत्र होती है। जो केंद्र सरकार होती है उसके पास जो होते हैं राष्ट्रीय महत्व के विषय। किस महत्व के विषय होते हैं? राष्ट्रीय महत्व के विषय होते हैं केंद्र सरकार के पास, राष्ट्रीय महत्व के विषय। और जो राज्य सरकार होती है उसके पास कौन से होते हैं? प्रांतीय महत्व के विषय। प्रांतों के अंदर जिन विषयों का महत्व है वो तो कहाँ रखे जाते हैं? राज्यों के पास। और देशीय, देश के स्तर के ऊपर जो महत्वपूर्ण विषय होते हैं वो किसके पास रखे जाते हैं? केंद्र सरकार के पास रखे जाते हैं। तो अगर हम संघीय व्यवस्था के उलट अगर एकात्मक व्यवस्था की बात करें तो मैंने आपको पार्ट स्टार्ट हुआ था तब दूसरी व्यवस्था के बारे में बताया था कि जहां पर समस्त शक्तियां जो हैं, जहां पर शासन का स्तर एक होता है और बाकी इकाइयां उसके अधीन क्या करती है? काम करती है। तो ये उल्टा हो गया, किसके उलट हो गया? संघीय व्यवस्था के। तो कुछ ऐसे देश हैं जहां पर संघीय व्यवस्था है, मैं उन देशों के नाम बता रहा हूं आपको। संघीय व्यवस्था जहां जहां पर है, अमेरिका के अंदर संघीय व्यवस्था है, भारत के अंदर संघीय व्यवस्था है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो है संघीय व्यवस्था है, कई बार ये प्रश्न पूछ लिया जाता है। अफ्रीका के अंदर जो है महाद्वीप हमारा जो है उसका जो दक्षिणी अफ्रीका महाद्वीप है वहां पर अभी मैंने बेल्जियम की बात की थी। तो ये सारे वो देश हैं जहां पर संघीय व्यवस्था है। अब हम एकात्मक की बात कर लेते हैं, कई बार ये प्रश्न आ जाता है, उन देशों के नाम बताइए। तो श्रीलंका के अंदर कैसी है? एकात्मक है। नेपाल में कैसी है? एकात्मक है। चीन में कैसी है? एकात्मक है। इंग्लैंड के अंदर, फ्रांस के अंदर और आयरलैंड में। ये वो राज्य हैं पूरे विश्व के अंदर महत्वपूर्ण जहां पर एकात्मक शासन व्यवस्था को क्या किया गया है? अपनाया गया। इंपॉर्टेंट पर्सन है ये। उसके बाद में अब हम कुछ विशेषताओं के ऊपर बात करते हैं। जो संघात्मक शासन प्रणाली की बात मैंने की है उसकी विशेषताओं की चर्चा करें अब हम। ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है कि संघीय शासन की व्यवस्थाओं के बारे में आप क्या जानते हैं और संघीय जो व्यवस्था है उसकी विशेषताएं बताइए। तो सबसे पहला क्या हो गया? दो या अधिक स्तर। अभी मैंने आपको बताया था कि संघीय व्यवस्था के अंदर जो सरकार होती है दो से लेकर के तीन या चार स्तर तक होती है। तो केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार, और बेल्जियम की बात करें तो हम सामुदायिक सरकार। दूसरी बात यहां पर क्या आएगी? अलग अलग स्तर की जो सरकार है वो एक ही नागरिक पर शासन करती है। ये ध्यान देने वाली बात है, क्योंकि चाहे वो केंद्र सरकार हो, राज्य सरकार हो या स्थानीय सरकार, नागरिक सारे एक ही देश के होंगे, वो भारत के नागरिक हैं। अलग अलग नागरिकों के ऊपर यह अधिकार नहीं करती। तीसरा, अधिकारों का संविधान में स्पष्ट वर्णन होता है। जो भी अधिकार जिन भी स्तर की सरकार को दिए जाते हैं, उनका सारा का सारा वर्णन किसमें होता है? संविधान में होता है। उसके बाद नंबर चार है मौलिक सुधार। चौथा जो होता है मौलिक सुधार, जो हमारा संविधान है उसका, उसके अंदर जो मूल जो सुधार है वो बिना राज्य सरकार की सहमति के नहीं किया जा सकता। सरकार जो है, अकेली केंद्र सरकार जो है संविधान के अंदर मूल संशोधन है नहीं कर सकती। उसके बाद में सर्वोच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना, यानी कि अगर केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में अगर कोई झगड़ा हो जाता है उसको निपटाने के लिए किसकी व्यवस्था की जाती है? सर्वोच्च न्यायालय की भी क्या की जाती है? व्यवस्था की जाती है। उसके बाद में नंबर छह पे आ जाता है अलग अलग वित्तीय स्रोत, यानी कि दोनों ही स्तर की सरकारों के पास अपने अपनी सरकार को चलाने के लिए धन की व्यवस्था करने के स्रोत भी क्या होते हैं? अलग अलग होते हैं। दोनों जो सरकारें होती हैं वो अलग अलग तरीके से कर को क्या करती है? इकट्ठा करती है। और सातवां जो महत्वपूर्ण जो पॉइंट है, देश की एकता व अखंडता, यानी कि देश की एकता और अखंडता को बनाए रखने के लिए सभी इकाइयों को केंद्र सरकार के क्या लाया जाता है? अधीन लाया जाता है। इसके साथ साथ में केंद्र सरकार जो है अलग विषयों पर कानून बनाती है और राज्य सरकार अलग विषयों पर बनाती है। इसका मुख्य उद्देश्य था कि विभिन्न क्षेत्रीय जो विविधता है, जातीय जो विविधता है, धार्मिक जो विविधता है, भाषाई जो विविधता है, उसको जो है अधिकार दे करके एक संघ के अधीन जो है उसको विश्वास में लाया जाए। इससे देश की एकता और अखंडता क्या रह जाती है? बनी रह जाती है। ये सात महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं जो किसके अंतर्गत आते हैं? संघवाद की विशेषताओं के अंतर्गत आते हैं। तो संघीय जो व्यवस्थाएं होती है वो आमतौर पर दो तरीकों से गठित होती है। दो तरीके तो क्या होती है? एक तो होता है तरीका दो या दो से अधिक राष्ट्र, दो या दो से अधिक राष्ट्र एक साथ आए, जैसे कि अमेरिका में है। अमेरिका के अंदर जो अलग-अलग जो राष्ट्र हैं उन्होंने एक दूसरे के साथ सहयोग करना क्या किया, शुरू किया। इंग्लैंड के अंदर है, आयरलैंड है, उत्तरी आयरलैंड है, इंग्लैंड है, उन्होंने जो है इंग्लैंड के अंदर अपनी आस्था दर्शाई। तो इस तरीके के उदाहरण आपको ऑस्ट्रेलिया में भी मिल जाएंगे, जहां पर विभिन्न राष्ट्र जो होते हैं स्वतंत्र होते हैं, वो एक दूसरे के साथ आने की व्यवस्था करते हैं। दूसरी जो व्यवस्था होती है वो क्या होती है? आंतरिक विविधता को ध्यान में रख करके, देश की आंतरिक विविधता को ध्यान में रख करके उसी देश के राज्य, उसी देश के राज्य क्या हो जाएं, एक साथ आएं। जैसे कि भारत है, अब भारत के अंदर जो सत्ता का बंटवारा है वो राष्ट्रीय स्तर और राज्य स्तर पर किया गया है। भारत के अंदर जो हमारे महत्वपूर्ण जो अट्ठाईस जो राज्य हैं और जो केंद्र शासित जो प्रदेश हैं वो सारे के सारे जो हैं सत्ता का बंटवारा करते हैं। तो इस प्रकार की जो व्यवस्था है वो कहाँ पर पाई जाती है? भारत में पाई जाती है, बेल्जियम के अंदर जो है पाई जाती है, स्पेन के अंदर जो है पाई जाती है। उसके बाद में नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट आता है वो आता है भारत में संघीय व्यवस्था। अब हम भारत के अंदर जो संघीय व्यवस्था अपनाई गई है उसके बारे में जानेंगे और इसके बारे में हम हमारी आगे की कक्षा में अध्ययन करेंगे। Thank you.